नमस्कार दर्सकों आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है गुरु वार का दिन भगवान ब्रस्पती और भगवान विश्णों को समर्पित होता है और यहीं आपके जीवन में कोई धन सम्मंदी परिशानी चल रही है कोई बादा आ रही आपका कारोबाट ठीक नहीं चल रहा है या फिर आपको नौकरी नहीं मिल रही है हर व्यक्ति सुखद गरहस्त जीवन चाहता है नौकरी धन और सिक्षा चाहता है ऐसे में हर व्यक्ति को भगवान ब्रस्पती की पूजा करनी चाहिए आज हम आपको ऐसा ही एक उपाई बताने वाले हैं जिससे ब्रस्पती भगवान आप पर प्रसंड होंगे व्यक्ति भगवान के भी आप प्रक्रा रहेगी क्योंकि वह विस्णु भगवान ही ब्रस्पती भगवान का स्वरूप है और इस दिन आपको एक छोटा सा उपाय करना है जिसके करने से ही आपके जीवन में काफी बदलाव आएगा आपको नौकरी मिल सकती है आपके जीवन में धनकी प्राप्ति होगी तो दोस्तों ऐसा उपाय आपको गुरुवार के दिन करना है गुरुवार को सुभा इसनान करक उसके बाद आपको एक ग्लास में या फिर एक कटोरी में शुद्ध जल लेना है उसमें दो बुंद गंगा जल मिलाना है दो तीन बुंद जैसा आपके पास गंगा जल अवेलेबल हो उस हिसाब से आप गंगा जल मिलाएं उसमें थोड़ी सी हल्दी डालने और उस पानी को अपने उपर छिड़काव करें या फिर आप उस पानी को अपने नहाने वाले पानी में भी मिला कर नहा लें ऐसा आपको गुरुवार के दिन करना है भगवान वरश्पती का आशिरबाद हमेशा आप पर बना रहेगा उसके बाद आप भगवान को प्रणाम करें यदि आपके घर के आसपास या घर में केले का पेड़ लगा हो तो केले के पेड़ की पूझा जरूर करें क्योंकि केले के पेड में भगवान विश्णू का सत्यनारण का भगवान विश्णू ब्रहणवान ग्रस्पती का वास होता है और गुरुवार के दिन भगवान सत्यनारण की कथा करना भी शुमाना जाता है तो आप हो सके तो कथा जरूर करें कथा ना कर पाएं तो कथा आप यूटूब के माध्याम से भी सुन सकते हैं बस इस मरण मात्रे से ही आपका दिन आपका सफलता जरूर मिलेगी आपका दिन बन जाएगा और उस दिन आप जो भी कारे के निकलेंगे ना उस दिन आपको सफलता ही प्राप्त होगी आपके जीवन में धन संमंदी सफलता जीवन सार्थक बना सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा बैल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हम जब भी वीडियो डालें आप तक सबसे पहले पहुँचे श्री शिवाय नमस तुभ्यम